friends, मैं नरेंद्र और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite YouTube channel study with nAtal, जहां पे हम फिजिक्स की जो है स्टडी कर रहे हैं BSc first year part one, जहां पे हम unit number five chapter number nine को देख रहे थे, जहां पे हम बात करेंगे आज Poisson's Ratio के बारे में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, आज हम देखेंगे सबसे पहले कि ये Poisson's Ratio एक्चुअल में है क्या चीज़, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे फार्मूला उस और उसका जो सिंबल क्या होता है उसके देखेंगे। तत्पश्चात possible values of Poisson ratio देखेंगे, experimental determinant of the Poisson ratio of a rubber. Rubber के लिए हम क्या करेंगे, एक प्रायोगिक तौर पे हम पॉइसन अनुपात ज्ञात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि पॉइसन अनुपात एक्चुअल में है क्या चीज़। सो पॉइसन अनुपात एक्चुअल में किसी वस्तु पे लगने वाले बल का ही अनुपात है। जैसे बल लगाते हैं तो वस्तु की लंबाई में वृद्धि के साथ साथ उसके जो व्यास है उसमें संकुचन होती है, उन दोनों का रेशियो निकालते हैं, उसी को हम पॉइसन अनुपात के नाम से जानते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, जब किसी तार की लंबाई के अनुदिश एक बल लगाया जाता है तो उसकी लंबाई में वृद्धि होती है, जिसको अनुदैर्ध्य विकृति के नाम से जानते हैं। साथ ही साथ उस तार के जो व्यास हैं वो सिकुड़ जाते हैं, जिससे पार्श्व विकृति उत्पन्न होती है। और इन दोनों के जो अनुपात होते हैं, निष्पत्तियाँ होती है, उन्हीं को हम पॉइसन अनुपात के नाम से जानते हैं। इनको साइमन पॉइसन ने अठारह सौ ग्यारह में दिया था, ठीक है। और उसी के नाम पर ये जो है पॉइसन अनुपात नाम पड़ गया है इसका। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हो, इस चित्र में स्टार्टिंग में जैसे कि कोई वस्तु है वो इस प्रकार से थी, और जब इस पे बल लगाया गया, इस प्रकार से लॉन्गिट्यूडनल फोर्स लगाई गई, तो इसकी इसमें विकृति उत्पन्न हो गई। जैसे कि आप देख रहे हो इसकी जो लंबाई है वो बढ़ गई है और साथ ही साथ इसकी जो मोटाई है वो सिकुड़ गई है। और इन दोनों के बीच हम क्या करेंगे, जब रिलेशन बनाएंगे तो इसी को हम कहेंगे पॉइसन अनुपात। सो नेक्स्ट देखते हैं इसके लिए सिंबल। तो पॉइसन अनुपात के लिए जो है लैटिन भाषा के सिग्मा शब्द का जो है हम प्रयोग करते हैं, और इसका जो फार्मूला होता है वो होता है पार्श्व विकृति डिवाइड बाई अनुदैर्ध्य विकृति इज इक्वल टू एक कांस्टेंट, और यही कांस्टेंट होता है Poisson's Ratio, ठीक है। और ये एक विमाहीन राशि होती है, साथ ही साथ इसका कोई मात्रक अभी तक नहीं है।
और बात करें, ये तो हो गई पाइसन अनुपात। तो पाइसन अनुपात है तो कुछ ना कुछ इसकी वैल्यू भी होगी, यानी कि पार्श्वीय विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति के बीच एक रिलेशन बन रहा है, तो उस रिलेशन के बिटवीन कुछ ना कुछ हमको एक पॉसिबल वैल्यूज़ भी मिलेंगी। तो चलिए हम वो पॉसिबल वैल्यूज़ पे देखें। तो सबसे पहली चीज़ है इसमें देखने को मिलती है इसकी वैल्यू। इसके लिए हमने रिलेशन बनाते समय एक इक्वेशंस निकाले थे, उसमें देखा था वन माइनस टू सिग्मा ये होती है, तो वन माइनस टू सिग्मा क्या होगी, ग्रेटर देन होती है, किससे होती है, ज़ीरो से। तो ऐसे में क्या कर सकते हैं, इसको two sigma is lesser than one कर सकते हैं, पक्षांतर करेंगे तो ये आएगा। फिर ये देखिए, ये इसको sigma is greater than one by two, यानी कि वन बाई टू को क्या लिख सकते हैं हम, ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो इस प्रकार से हमको ये मिलेगा, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ से देख रहे हैं कि जो पाइसन अनुपात है उसकी वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब देखिए ये भी बड़ी कमाल की चीज़ है। अब हमने फार्मूला क्या पढ़ा है पाइसन अनुपात का, पाइसन अनुपात का हमने फार्मूला पढ़ा है पार्श्व विकृति डिवाइड बाई अनुदैर्ध्य विकृति। इसका मतलब ये देखिए कि हम पार्श्वीय विकृति कितनी उत्पन्न कर रहे हैं, वन, और उसकी जो लेंथ में चेंजेस कितनी आ रही है, हाफ। कहने का मतलब ये है कि मोटाई बढ़ रही है, मोटाई में विकृति कितनी आ रही है, एक आ रही है, तो उसकी जो लंबाई में विकृति वो आधी हो जाती है। एक्चुअल में ऐसी कंडीशन पॉसिबल ही नहीं है। अगर ऐसी कंडीशन हो तो वस्तु असंपीड्य हो जाएगी और असंपीड्य वस्तु में हम पाइसन अनुपात नहीं लगा पाएंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इसकी जो पॉसिबल वैल्यू है वो होती है, उसके लिए हमने एक और इक्वेशन पढ़ा है, बड़ा कमाल के equations, one plus sigma is greater than to zero, ये हमने पढ़ा है। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए, अगर हम इस सिग्मा को सेट पक्षांतर कर दें तो हमको वैल्यू मिलता है sigma is greater than minus one, यानी कि सिग्मा की जो वैल्यू है वो माइनस वन से बड़ी होगी, यानी कि
आने से लंबाई और चौड़ाई दोनों में एक साथ वृद्धि या एक साथ कमी होती है, तो पॉसिबल ही नहीं है। इस वजह से इसका मान जो है जीरो पॉइंट फाइव से माइनस वन के बीच होता है। प्रायोगिक तौर पे इसका जो मान है वो ज़ीरो पॉइंट टू से ज़ीरो पॉइंट फोर के बीच आता है।
तो चलिए हम जो है रबड़ के लिए जो है पाइसन अनुपात को जो है फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो experimental determinant of Poisson ratio of rubber, ठीक है, इसके लिए हम इमेजिन करते हैं कि इस प्रकार से क्या है, एक रबड़ की नली है ये, ठीक है, इसके ऊपर भाग में क्या कर दिए हमने, कांच की नली जो कि ब्यूरेट है उसको लटका दिए हैं जिसमें नंबर्स लगे हुए हैं, और साथ ही साथ जो रबड़ की जो नली है उसके नीचे भाग में हमने क्या लटका दिया है, एक वेट लटका दिया है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, ये जो ब्यूरेट है उसमें जल भरेंगे और उस टाइम इसका जो ऊंचाई कितनी थी, इस सपोर्ट यहाँ पे रही होगी तो इसको, इसको नोट करेंगे। तत्पश्चात जब भार लटकाते हैं उसके बाद इसकी जो अ, जो नली है, रबड़ की नली, वो क्या हो जाएगी, लंबी हो जाएगी और इसकी जो व्यास है वो सिकुड़ जाएगी। और उस टाइम पे जो है हम इस जल का जो पाठ्यांक है, यानी कि जो पॉइंट है, कहाँ पे जल की परसेंटेज है, कहाँ पे उपस्थित है, वो हम फाइंड आउट करेंगे। सपोज यहाँ पे है तो इन दोनों के बीच जो गैप आई है उसको हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो इसको आप बहुत ईजी तरीके से समझ सकते हो। आप कांच की नली लीजिए, कांच की नली के निचले भाग में आप एक रबड़ की नली लीजिए और रबड़ की नली के निचले भाग में आप एक हुक लटका दीजिए, हुक में आप वेट को लटकाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ऐसे वो, वो जो नली है उसमें वाटर डालिए, वाटर डालने के बाद आप जो पाठ्यांक है उस कांच की नली का उसको नोट करिए, फिर भार लटकाइए नीचे वाली जो हुक लगी उसमें, फिर उसको पाठ्यांक नोट कीजिए। इसके अकॉर्डिंग आप आसानी से निकाल सकते हो। तो इसके लिए जब हम भार को लटकाए हैं उसके पहले इसकी जो पहले की चीज़ें देखें, जैसे कि स्टार्टिंग में जो है इसका जो लंबाई है, इसकी लंबाई कितनी है, इसकी लंबाई को हमने एल माना है, ठीक है, इसकी लंबाई एल है। और साथ ही साथ इसके जो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है, ये जो रबड़ है उसका इस प्रकार से हम काट लेंगे तो इस प्रकार से जो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है, जैसे कि भिंडी में नहीं, भिंडी जो सब्जी बनाते हैं उस टाइम काटते हैं उस टाइप का ये कटेगा, तो उसकी जो एरिया क्या मान रहे हैं, ए मान रहे हैं। और उसकी जो आंतरिक त्रिज्या यानी कि इस प्रकार से रहेगा ये ऐसा, तो जो ये वाली जो भाग है आंतरिक त्रिज्या, ये वाले आंतरिक त्रिज्या को क्या मान रहे हैं हम, आर मान रहे हैं, ठीक है। और ये जो रबड़ की नली है उसके वॉल्यूम को हम क्या माने हैं, वी माने हैं। तो ऐसे में जब भार लटकाएंगे तो ये सब चीज़ें चेंज हो जाएगी। जैसे कि भार लटकाएंगे तो ऑब्वियसली जो वस्तु है यानी कि जो रबड़ है उसकी जो क्या है लंबाई है वो बढ़ जाएगी, तो उसमें वृद्धि को हमने डेल एल माना और बढ़ी हुई जो लंबाई वो हमें एल प्लस डेल एल मिली, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया कि जो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल यानी कि इस प्रकार से जो मोटी थी जो रबड़ की नली वो क्या हो जाएगी, भार लटकाने से थोड़ी सिकुड़ जाएगी, इस प्रकार से सिकुड़ जाती है। तो उसको हमने क्या माना, यहाँ पे डेल माना है, डेल ए, ठीक है। इस प्रकार से हमको घटी हुई जो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है वो हमें मिल जाएगा ए माइनस डेल ए, ठीक है। उसके बाद बात करें इसकी जो आंतरिक त्रिज्या है, तो आंतरिक त्रिज्या भी ऑब्वियसली घटेगी क्योंकि उसके अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है वो घट रहा है, सो आर माइनस डेल आर हो जाएगी। उसके बाद आ, बात करेंगे आयतन की, तो इसका जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा और बढ़ी हुई जो वॉल्यूम होगी वो हो जाएगी वी प्लस डेल वी। और अब बात करें हम ट्यूब की जो प्रारंभिक आयतन है, जब हम ट्यूब में भार लटकाए नहीं थे उस टाइम इसकी जो वॉल्यूम क्या थी, तो वॉल्यूम इज इक्वल टू हो जाएगा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल इंटू लेंथ, ठीक है। और जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यानी कि एक वृत्त का क्षेत्रफल, और वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर। तो हमने यहाँ पे एरिया का इक्वेशन लगा दिया, तो ये बना पाई आर स्क्वायर एल, ठीक है। उसके बाद जो घ-, आ, रबड़ है उसका जो अंतिम आयतन है, रबर ट्यूब है उसकी जो अंतिम आयतन क्या हो जाएगी, तो आ-, देखिए भाई आयतन क्या था उसका, वी था, आयतन में वृद्धि डेल वी की हो गई, इस प्रकार से बढ़ी हुई जो आयतन है वो हो जाएगी वी प्लस डेल वी। तो इसी के अकॉर्डिंग लिख जाएंगे, वी का निकालें तो V A minus del A, इसका जो है एरिया हो जाए, मतलब अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो जाएगा। साथ ही साथ जो लंबाई है वो एल प्लस डेल एल की वृद्धि हुई है, तो इस प्रकार से बढ़ी हुई जो लंबाई हमको ये मिलेगी। और अब क्या करेंगे, देखिए इसको अंदर कुल मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाता है ए एल, और इसके साथ होगा तो एल डेल ए, ठीक है। उसके बाद जब इसका करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस ए डेल एल, उसके बाद इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा del A minus del A into minus, sorry minus del A into del L, ठीक है। इस प्रकार से हमको मिलेगा। और देखिए यहाँ पे जो चेंजेस आई है वो बहुत छोटी-छोटी क्वांटिटी में हमको मिलेगी, यानी कि आयतन चेंज हु-, हुई है बहुत कम चेंज हुई की। उसी प्रकार से अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल उसमें चेंज आई हो तो वो भी बहुत छोटी चेंज होगी। उसी प्रकार से हम त्रिज्या की बात करेंगे तो भाई वो त्रिज्या की भी वैल्यू बहुत छोटी सी ही चेंज हुई होगी ना, बहुत ज़्यादा चेंज तो नहीं होती, क्योंकि भा-, हम उतने ज़्यादा वेट तो नहीं लटकाते। एक्सपेरिमेंट करेंगे तो हम थोड़ा सा ही वेट लटकाते हैं, इस वजह से हमको ये जो चेंजेस आएंगे वो थोड़ी-थोड़ी मिलेगी। इस प्रकार से हमने डेल यूज़ किया यहाँ पे, ठीक है। सो आगे देखिए यहाँ पे हमने ये निकाला हुआ है ए एल की वैल्यू, तो ए एल की वैल्यू हमने यहाँ पे सीधी रख दी, तो ये मिला V plus del V plus A del L, यानी कि ये जो ज्यों का त्यों है बाकी ये वाला और ये वाला भी, और ये बहुत छोटी क्वांटिटी होने के कारण हमने इसको नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है। अब हमें जो है यहाँ पे ये क्वांटिटी मिलेगी, ये v और ये v, ये दोनों कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। हमें मिलेगा del V is equal to यहाँ से ए डेल एल और यहाँ से माइनस एल डेल ए, ठीक है। इसके बाद हम एक और चीज़ जानते हैं, क्या जानते हो भाई आप, कि जो डेल ए है वो क्या है, वो अनुप्रस्थ काट की जो क्षेत्रफल है उसमें जो चेंजेस आई है वो चेंजेस है। तो चलिए हम वो चेंज निकाल देते हैं। कहने का मतलब ये है कि जैसे कि हमने इस प्रकार से जो रेंज निकाला था, सॉरी एक अनुप्रस्थ काट निकाला था, भिंडी का वो शेप जो कट किए हैं वो वाला गोली भाग वाला, तो उसमें जो चेंजेस आई उस प्रकार से हम यहाँ पे दिखें तो उसी एरिया को निकाल रहे हैं। तो उसकी जो पहली जो आयतन एरिया थी, क्षेत्रफल थी, वो थी पाई आर स्क्वायर। अब वो जो पाई तो रहेगी, उसकी जो रेडियस थी वो चेंज हुई है तो आर माइनस डेल आर की, तो इस प्रकार से आर माइनस डेल आर इनका स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से हम इसको अंदर की ओर मल्टीप्लाई करेंगे, ये, ये वाला फॉर्मूला दिख रहा है ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाले फॉर्मूले में है, तो ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पाई आर स्क्वायर, फिर ये हो जाएगा इसके साथ minus two pi r del r plus pi into del r का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये पाई आर स्क्वायर और ये पाई आर स्क्वायर कैंसिल हो रही है, उसके बाद ये चीज़ बची हुई। और देखिए यहाँ पे रेडियस में हमने कितनी चेंजेस लाई है, रेडियस में जो चेंजेस आई है वो बहुत छोटी सी क्वांटिटी है, और चूंकि वो छोटी सी क्वांटिटी है हम उसका स्क्वायर करें तो वो तो बहुत ही छोटी हो जाएगी यार। तो ऐसे में हम उसको क्या कर सकते हैं, नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे ये वाली जो टर्म है इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे जो एरिया है, अनुप्रस्थ काट का जो एरिया है उसको हमने निकाला है पाई आर स्क्वायर। सो ये जो वैल्यू आई है इन दोनों वैल्यू को इस इक्वेशंस में रखें तो हमें मिलता है del V is equal to pi r square, यहाँ पे रहेगा माइन, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक है, डेल, डेल एल लगेगा यहाँ पे, फिर ये माइनस, उसके बाद ये एल की जगह एल है, उसके बाद डेल ए की जगह, तो डेल ए की ये वैल्यू हमने ये निकाली है two pi r into del r, तो ये रख दी। इस प्रकार से हमको ये इक्वेशंस मिली। अब यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, ये जो यहाँ पे जो डेल एल रहेगी उसको पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा del V divide del V divide by del L, और जिसकी जो हमको value del V divide by sorry del R divide by del L, यहाँ से यहाँ ये जो इक्वेशंस आई है, ये वाले जो इक्वेशंस है, यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, del V divide by del R L की वैल्यू हम क्या निकाल कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। निकालने से हमको ये मिलेगा one by two pi R L into pi r square into ये हो जाएगा del V divide by del L, ठीक। इस प्रकार से हमको ये इक्वेशंस मिलेगा। सो, आगे देखें तो हम एक और चीज़ जानते हैं, हमने अभी तक क्या निकाला, निकाला हमने कि del R divide by del L, यानी कि रेडियस और लेंथ में हमने एक रिलेशन निकाल लिया है, ठीक है। तो पाइसन अनुपात के अकॉर्डिंग क्या होता है कि पार्श्वीय विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति एक रेशियो होती है। सो, इसके अकॉर्डिंग देखिए तो ये हो जाएगा डेल पार्श्व विकृति क्या है, del R divide by R, जो कि रेडियस की बात होती है। अनुदैर्ध्य विकृति होती है लेंथ की, यानी कि del L divide by del L, ठीक है। अब यहाँ से देखो हम डेल वाले को टर्म को अलग कर दें, मतलब छोटी क्वांटिटी को अलग कर दें और बड़ी क्वांटिटी को अलग कर रहे हैं, तो ये हो जाती है del R divide by del L, ठीक है। उसके बाद ये बड़ी क्वांटिटी देखें तो एल क्रॉस आर, ठीक है। अब देखो हमने del R divide by del L की वैल्यू निकाली हुई है, हमने उस वैल्यू को उठाकर सीधे सीधे यहाँ पर रख दिए हैं। ये होती है one by two pi R L into pi R square, ठीक है, minus del V divide by del L. हमने ये उठाकर सीधे सीधे रख दी, इसके जगह रिप्लेस कर दिया। उसके बाद ये जो वैल्यू है उसको ज्यों का त्यों रखे हैं। अब इसको क्या कर रहे हैं हम, सरल करें तो देखिए ये हो जाएगा one by two pi R L, उसके बाद आर और एल ये वाले जो टर्म है वो या एल यहाँ से कैंसिल हो जाएगी और आर जो यहाँ स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार से मिलेगा हमको one by two pi R square into ये वाले जो भाग है उसको कुछ नहीं करना है, तो ये हो जाएगा pi R square del V divide by del L. उसके बाद क्या किए देखिए, हमने जो है यहाँ से पाई आर स्क्वायर वाली टर्म को क्या कर दिए, अलग कर दिए हैं। तो पाई आर स्क्वायर वाली टर्म निकालने से हमको ये जो इक्वेशन मिल जाती है one by two into one minus del V divide by pi R square into del L, क्योंकि यहाँ पे पाई आर स्क्वायर वाली टर्म नहीं थी, इस वजह से अंदर गुना हो जाता है जब हम निकालते हैं तो, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे तो हमें देखने को मिलता है कि ये जो पाई आर स्क्वायर है एक्चुअल में ये है क्या चीज़, तो पाई आर स्क्वायर क्या है, एक अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है जो होती है ए, तो हमने उसी को रिप्लेस कर दिया है, तो हमको मिला ये one by two into one minus del V divide by A del V, ठीक है। इस प्रकार से हमको ये इक्वेशंस मिला और यही जो इक्वेशंस होती है वो Poisson's Ratio कहलाती है, सॉरी Poisson's Ratio का एक्चुअल में ये फॉर्म है। इस फॉर्मूले का हम यूज़ करके हम जो है पॉइसन अनुपात को फाइंड आउट आसानी से कर सकते हैं। इसमें हम, हमको चाहिए क्या चीज़, देखिए वॉल्यूम में चेंज, वॉल्यूम में जो चेंज आई वो चाहिए, और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल चाहिए उस, उस रबड़ का, ठीक है। उसके साथ साथ हमको चाहिए डेल एल, यानी कि जो बाट लटकाने के बाद जो घ-, जो रबड़ है उसकी जो लेंथ में जो चेंजेस आई वो वैल्यू हमको चाहिए। यदि हमको ये तीनों चीज़ें पता हो जाए तो हम आसानी से सिग्मा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम, हम क्या करते हैं, अभी यहाँ पे ग्राफ खींचते हैं। तो हमको जो है इस del V divide by del L के भी जब ग्राफ खींचेंगे तो हमको एक इस प्रकार से एक सरल रेखा में हमको प्राप्त होता जाएगा, यानी कि डेल, डेल एल की वैल्यू यहाँ पे होती है तो उसी टाइम पे डेल वी की भी वैल्यू इसी प्रकार से वन हो जाती है। इसी प्रकार से जब टू होती है तो टू हो जाती है, एकदम सीधी सरल रेखा के रूप में मिलती है, ठीक है। धन्यवाद।